हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आइए एक नई कुंडली अध्ययन के लिए आई है, आइए इसका अध्ययन करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये Meen lagn ki kundli है, नंबर बारह लिखा हुआ है, तो Meen lagn ki kundli है। Meen lagn के जो स्वामी होते हैं गुरु हो, गुरु होते हैं, जो कि सप्तम भाव में बैठे हैं। तो Meen lagn के जो बच्चे होते हैं काफ़ी भावुक होते हैं, सत्य बोलना पसंद करते हैं और मध्यम कद काठी के हो सकते हैं। रंग इनका साफ होता है और गोल गोल आंखें चमकीली होती हैं। जल तत्वीय लगन होता है Meen lagn। और दूसरा, Meen lagn के जो बच्चे होते हैं भटकाव ज़्यादा रहता है उनमें, क्योंकि उनमें के मन में स्थिरता की कमी होती है। बहुत ही सृजनशील लगन होता है ये, मन में बहुत भटकाव रहता है। जिस प्रकार मछली पानी में एक जगह नहीं रह सकती, इसी प्रकार Meen lagn के बच्चों का मन जो है निरंतर भटकता रहता है, निरंतर भटकाव की स्थिति मन में बनी रहती है। इनका मन जो है एकाग्र नहीं रह पाता है। इस प्रकार Meen lagn में ये कमी देखी गई है। अब देखिए राहु यहाँ पर सेकंड भाव में बैठे हुए हैं, यहाँ से धन का विचार किया जाता है। मेष राशि में राहु बैठे हुए हैं, तो राहु यहाँ पर वाणी जो है बच्चे की कड़वी कर देते हैं, जैसे को तैसा इस प्रकार से वाणी हो जाती है। जब भी राहु यहाँ वाणी के भाव में आ जाते हैं और यहाँ से धन का विचार भी किया जाता है। और ऐसे व्यक्ति जब भी राहु यहाँ पर आते हैं तो नेत्र, नेत्र का कोई ना कोई रोग भी यहाँ पर राहु दे देते हैं। आंखों की समस्या परेशानी यहाँ पर निरंतर बनी रहती हैं। और दूसरा, कुटुंब से, से ज़्यादा नहीं बन पाती है बच्चे की। जब भी राहु यहाँ पर बैठते हैं तो यहाँ पर कुटुंब का विचार भी किया जाता है। परिवार में से मतभेद रहने की संभावना भी व्यक्ति की बढ़ जाती है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पंचम भाव में शनि आ गए हैं, पंचम भाव में बैठे हुए हैं। और दूसरा चंद्र यहाँ पर ग्यारहवीं राशि में बैठे हुए हैं। चंद्रमा जहाँ बैठते हैं वो आपकी चंद्र राशि हो जाती है, तो आपकी राशि जो है कुंभ राशि है। और दूसरा ये शनि जो है चंद्रमा की राशि में बैठे हैं, तो ये देखिए दोनों रा-, राशि के जो स्वामी हैं इन्होंने परिवर्तन कर लिया है। यहाँ पे चंद्रमा जो है शनि की राशि में और शनि जो है चंद्रमा की राशि में, इस प्रकार यहाँ पर परिवर्तन योग बना हुआ है। तो यहाँ से बारहवां घर होता है ये कुंडली का, और यहाँ से जब भी विचार किया जाता है तो व्यय का विचार किया जाता है। तो इस प्रकार ये ज़्यादा अच्छा परिवर्तन नहीं माना जाएगा, क्योंकि यहाँ बारहवां भाव जो है माइनस पॉइंट होता है, क्योंकि यहाँ से व्यय जिस भी चीज़ का ग्रह बैठता है वो उस चीज़ का व्यय कर देता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर शिक्षा में बाधा की परेशानी दिखाई दे रही है फ्रेंड्स।
शिक्षा में जो है परेशानी आने की संभावना यहाँ पर पूर्णतः दिखाई दे रही है। अब देखिए यहाँ सप्तम भाव में गुरु बैठे हुए हैं, यहाँ से विवाह और व्यापार का विचार किया जाता है। गुरु जो है अपनी सातवीं दृष्टि लगन पर डालेंगे, जो कि बहुत ही अच्छी मानी जाती है। जब भी गुरु की दृष्टि का संबंध लगन से बनता है तो व्यक्ति काफ़ी समझदार और हो जाता है और काफ़ी गुणों वाला होता है। और दूसरा, इस गुरु जो है यहाँ पर अकेले बैठे हुए हैं फ्रेंड्स, और जब भी केंद्र का स्वामी केंद्र में ही आ जाता है तो थोड़ा सा माइनस पॉइंट हो जाता है, केंद्र केंद्राधिपति दोष जो है लग जाता है उस ग्रह को। तो यहाँ पर थोड़ा सा भावनाश की स्थिति लागू हो जाएगी गुरु पर, क्योंकि यह विवाह का कारक भी माना जाता है। और दूसरा, गुड़िया की कुंडली है तो विवाह का विचार भी हम करेंगे, इसलिए यहाँ पर गुरु का अकेले बैठना थोड़ी भावनाश की स्थिति यहाँ पर लागू होगी। विवाह जो है बच्चे का काफ़ी विलंब होने की संभावना यहाँ पर हो जाएगी। और दूसरा देखिए, शनि की दृष्टि, तीसरी दृष्टि जो है गुरु पर पड़ेगी, एक दो तीन, तो कहीं ना कहीं विवाह में जो है काफ़ी समस्या आने की संभावना यहाँ पर आने वाले वक्त में रहेगी फ्रेंड्स। अब देखिए, मंगल यहाँ भाग्य भाव में बैठे हुए हैं फ्रेंड्स। मंगल जो है Meen lagn में अति कारक ग्रह माना जाता है और मंगल को बलि करने के लिए हमें हनुमान चालीसा का पाठ भी करना चाहिए और हनुमान जी की पूजा आराधना भी करनी चाहिए, क्योंकि इससे मंगल को बल मिलता है और लाल वस्त्र ज़्यादा धारण करने चाहिए। तो Meen lagn में अतिकारक ग्रह माने जाते हैं मंगल और भाग्य भाव के स्वामी हैं, तो कहीं ना कहीं भाग्य को बढ़ावा देने के लिए मंगल के जो उपाय हैं करने चाहिए बच्चे को। और दूसरा अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर राहु और केतु का अष्टम से संबंध बना हुआ है। जब भी यहाँ राहु और केतु का अष्टम से संबंध बनता है तो अचानक से लाभ और हानि दोनों प्रकार की यहाँ से करवा देते हैं। अचानक धन लाभ की संभावना भी बन जाती है और अचानक ही दुर्घटना, चोट फेट, एक्सीडेंट का भी योग यहाँ पर बनता है, क्योंकि अष्टम से संबंध बनता है तो इस प्रकार अचानक दुर्घटना का योग भी यहाँ पर बनने की संभावना है। और अभी तो मान लीजिए बच्चे की एज कम है, लेकिन आगे जाकर जब चालीस पचास एज ऐसे हो जाती है तो यहाँ पर बवासीर का रोग भी ये युति दे देती है। जब भी अष्टम से राहु और केतु का संबंध बनता है तो बवासीर का जो रोग होता है यहाँ से नब्बे परसेंट चांस बन जाते हैं। इस प्रकार से आजमाया हुआ है, ये बिल्कुल ऐसे देता है ये रोग। इस प्रकार से राहु और केतु का अष्टम से संबंध बनता है। दूसरा देखिए, लाभ भाव में सूर्य, बुध और शुक्र की युति काफ़ी अच्छी स्थिति यहाँ पर बनी हुई है। दूसरा देखिए, बुध यहाँ बुध जो है व्यापार के कारक बनकर लाभ भाव में बैठे हैं तो, और दूसरा सूर्य यहाँ पर, सूर्य को यहाँ दसवें घर में दिग्बल प्राप्त हो जाता है और शुक्र भी यहाँ पर विराजमान है। तो आगे चलकर बच्चा जो है बिज़नेस अगर करे किसी प्रकार का खाने पीने से संबंधित सामान या फिर कोस्ट कॉस्मेटिक सामान से अगर कोई काम करती है तो गुड़िया या मार्केटिंग का काम करती है तो क्योंकि बुध देखिए सप्तम के स्वामी होकर सूर्य और शुक्र के साथ युति में है तो मार्केटिंग का काम बच्चे के लिए जो काफ़ी तरक्की देने वाला यहाँ पर रह सकता है। इस प्रकार बिज़नेस अगर बुध और कॉस्मेटिक चीज़ों का कोई भी किसी प्रकार वाणी से संबंधित ऐसे कार्य में गुड़िया को जो है पूरी लाभ रहने की यहाँ पर संभावना है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, मंगल की चौथी दृष्टि यहाँ पर चंद्रमा पर पड़ेगी। एक, दो, तीन, चार तो इस प्रकार से मंगल की दृष्टि चंद्रमा पर पड़ेगी तो चंद्रमा जो है मन का कारक होता है तो कहीं ना कहीं बच्ची जो है थोड़ी जिद्दी, चिड़चिड़ी रहने की यहाँ संभावना बढ़ जाएगी और जल्दबाजी में निर्णय लेने की संभावना यहाँ पर बढ़ जाती है। जब भी मंगल का संबंध, दृष्टि संबंध या जिस प्रकार से चंद्रमा से बन जाता है तो बच्चा जो है अस्थिरता की कमी आ जाती है। इस प्रकार दूसरा यहाँ से मंगल का संबंध धर्म से बन रहा है, क्योंकि यहाँ से भाग्य का विचार किया जाता है तो बच्चे को जो है धार्मिक कार्यों में रुचि लेनी चाहिए और धर्म के कार्यों में बढ़ चढ़कर भाग भी लेना चाहिए, इससे भाग्य की वृद्धि में बल मिलेगा। और दूसरा देखिए, यहाँ पर राहु बैठे हुए हैं और मंगल की राशि बनी है, मंगल भाग्य भाव में बैठे हुए हैं तो धन की स्थिति काफ़ी अच्छी यहाँ पर मंगल कर देंगे, क्योंकि मंगल जो है यहाँ उच्च उच्च के हैं फ्रेंड्स, अपनी ही राशि में है तो धन के लिए बच्ची को कभी परेशानी नहीं आने, नहीं होगी। इस प्रकार फ्रेंड्स, अगर कुंडली का आप कुंडली अध्ययन हो चुका है फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को कुंडली अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you.